Hello everyone, welcome to my YouTube channel. और आज की वीडियो में दोस्तों मैं यहाँ पर शेयर कर रही हूँ आप सभी को orange juice बनाना। इसे तो हर कोई बनाता है, लेकिन मैं यहाँ आज बताना चाहती हूँ कि इसे क्यों बनाकर पीना चाहिए। अगर आपको vitamin c की कमी है और अगर winter में आपके शरीर में dryness बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा आपको इचिंग हो रही है शरीर में dryness की वजह से, और डैंड्रफ जैसे कई बार सर पे ही नहीं बॉडी में भी होने लगता है, बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, तो अगर ये सिचुएशन आपके साथ इस winter में हो रही है तो आप इसको सबसे पहले अंदर से क्योर करें। तो इसके लिए आपको vitamin c पर अच्छी मात्रा में आपके शरीर में होना चाहिए। अगर vitamin c की कमी रहेगी तो शरीर में dryness ज़्यादा बढ़ती है और स्किन बिल्कुल ड्राई ड्राई सी हो जाती है और इचिंग भी बढ़ती है। तो इस वजह से मैंने ये बात रिसर्च की, गूगल पर जाकर आप भी चेक कर सकते हैं। और इस चीज़ को मैं बता रही हूँ क्योंकि मैं इसे पीती हूँ और मैंने इसको कंज्यूम करके देखा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया। तो जैसा आपने देखा, बस कुछ नहीं, सिंपल तरीके से जैसे आप अपने घर में orange juice बना के पीते हैं उस तरीके से जूसर में बना सकते हैं अगर आपके पास जूसर है। और अगर जूसर नहीं है तो आप अपनी मिक्सी के जार में बना सकते हैं, जैसा मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया है। और बस मेरा, मैं इस वीडियो को इसलिए बनाना चाहती थी क्योंकि इसको पीने से आपके बॉडी का dryness, इचिंग प्रॉब्लम बिल्कुल पूरी तरीके से ठीक हो जाता है। तो अगर बॉडी में dryness बढ़ जाती है winter के समय में तो आप इस जूस को कंज्यूम करें और साबुन शरीर पे लगाना कम करें, साबुन को ना लगाएं, हो सके तो नहाने से पहले तेल लगाकर नहाएं और आप उपटन का इस्तेमाल करें। और vitamin c को अच्छी मात्रा में लेंगे तो आपके शरीर में dryness नहीं होगी और dryness नहीं होगी तो इचिंग भी नहीं होगी। तो ये मेरा जूस भी बनके तैयार है। तो अगर आपको ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा। और मैंने अपना एक ऑरेंज से इतना सारा जूस बना लिया है और काफ़ी बड़े ऑरेंज थे तो जूस काफ़ी अच्छा बना है। तो मुझे इस समय vitamin c की थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत है, तो मैंने इसमें थोड़ा सा नींबू का रस भी ऐड कर लिया है फ्रेंड्स। तो बस आप इसको कंज्यूम करने से पहले एक बार ध्यान रखें कि आपका गला नहीं ख़राब होना चाहिए, गले पे खराश नहीं होनी चाहिए। Thank you very much for watching this video.